एक सुंदर गाँव में, जो हरे भरे खेतों से घिरा हुआ था, एक छोटी सी लड़की अमीना रहती थी। उसके पास एक सफ़ेद, मुलायम बिल्ली थी जिसका नाम मित्तू था। मित्तू अमीना का सबसे अच्छा दोस्त था। हर सुबह अमीना और मित्तू खेतों में दौड़ते, तितलियों का पीछा करते और नदी के किनारे खेलते। डॉट एक दिन अमीना ने देखा कि मित्तू बगीचे में छिपा हुआ है और डरा हुआ लग रहा था। अमीना ने उसे धीरे से उठाया और गले से लगा लिया। चिंता मत करो, मित्तू, मैं यहाँ हूँ, उसने कहा। दोनों बड़े पेड़ के नीचे बैठ गए और सूरज ढलने का नज़ारा देखने लगे।